Hello everyone, welcome to Radian classes. आज की क्लास में हम दूसरा प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे कि कैसे किसी भी Quadratic form को हम Canonical form में रिड्यूस करते हैं। चलिए, प्रॉब्लम हमारे पास है reduce the quadratic form two x y plus two y z plus two z x to a canonical form. ये हमको गिवन है two x y plus two y z plus two z x, ये हमको Quadratic form गिवन है। तो इसका matrix बनाएंगे। तो इस matrix बनाने के लिए हमारे पास देखिए एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर का टर्म मिसिंग है। मीन्स डायगोनल के जो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और ये जेड स्क्वायर है, वहाँ के हमारे कोफिशिएंट क्या आ गए, जीरो जीरो जीरो। अब एक्स वाई, एक्स वाई का कोफिशिएंट कितना है, टू, और इसका जब हम हाफ करेंगे तो यहाँ बन गया वन और यहाँ बन गया वन। अब वाई जेड, वाई जेड का भी कोफिशिएंट कितना है, टू, तो उसका भी हाफ करेंगे तो यहाँ बना वन और यहाँ बन गया वन। अब जेड एक्स है, जेड एक्स का कोफिशिएंट भी कितना है, टू, उसका भी हाफ करेंगे तो यहाँ का एलिमेंट बना वन और वन। तो ये जो हमारे पास जो Quadratic form हमको गिवन था उसको हमने matrix के फॉर्म में लिख लिया। अब इस matrix का हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसका कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाएंगे। इसका जब कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन बनाएंगे तो क्या बनेगा, zero minus lambda one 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 zero minus lambda one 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 zero minus lambda is equal to zero. Determinant को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास cubic polynomial इक्वेशन जो मिलेगा वो हमारे पास मिलेगा lambda cube minus three lambda minus two is equal to zero. ये हमारे पास cubic polynomial इक्वेशन मिलेगा। और जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो लैम्डा की हमारे पास तीन वैल्यू मिलेगी, टू माइनस वन माइनस वन। मैंने डायरेक्ट लिखा है क्योंकि प्रीवियस classes में मैंने डिटर्मिनेंट को कैसे सॉल्व करते हैं और शॉर्टकट मेथड भी मैंने बताया हुआ है कि शॉर्टकट मेथड से हम cubic polynomial इक्वेशन कैसे लिखते हैं और कैसे हम लैम्डा की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो यही हमारी क्या है, eigen values हैं। अब इस आइगन वैल्यू के करस्पॉन्डिंग हमको क्या निकालना है, eigen vectors फाइंड करने हैं। तो eigen vectors हम सबसे पहले lambda is equal to two पे फाइंड करते हैं क्योंकि ये तो रिपीटिंग ही रूट है, ठीक है। तो lambda is equal to two पे पहले हम आइगन वेक्टर फाइंड करते हैं, ये जगह टू, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे जब रखेंगे तो ये बनेगा minus two one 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 minus two one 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 minus two, ये बन जाएगा x y z is equal to zero zero zero. अब जब आप एक्स को इक्वेशन का फॉर्म देंगे तो क्या बनेगा, minus two x plus y plus z is equal to zero. Second आपको बनेगा x minus two y plus z is equal to zero. Third बनेगा x plus y minus two z is equal to zero. हमारे पास तीन ही इक्वेशन मिले।
क्लियर है। अब फर्स्ट और सेकंड इन दोनों इक्वेशन की हेल्प से हम एक्स वाई और जेड की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, माइनस वाई और जेड। तो यहाँ पे जब एक्स की वैल्यू करेंगे तो ये दोनों मल्टीप्लाई किए तो बना वन प्लस टू, ये बन जाएगा, वाई के लिए बनेगा माइनस टू माइनस वन और जेड के लिए बनेगा माइनस माइनस टू टू ज़ा फोर माइनस वन। मीन्स आपके पास बना एक्स डिवाइडेड बाई थ्री, यहाँ बन जाएगा minus y divided by minus three and z divided by three. जब इन तीनों को डिवाइड करेंगे तो क्या बन जाएगा, x divided by one, y by one and z by one. इसको यदि हम एक केस से एज्यूम कर लें तो हमारे पास फर्स्ट आइगन वेक्टर जो हमारे पास मिला, के को कॉमन ले लेंगे तो बनेगा वन वन वन। ये हमारे पास lambda is equal to two के करस्पॉन्डिंग फर्स्ट आइगन वेक्टर हमारा फाइंड हो चुका है और उसके एलिमेंट क्या है, वन वन वन। अब हम lambda is equal to minus one के करस्पॉन्डिंग, और क्योंकि ये माइनस वन क्या है, रिपीटिंग रूट है, तो इसके करस्पॉन्डिंग हम आइगन वेक्टर निकालेंगे। तो जब यहाँ पे हम माइनस वन रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो ये सारे एलिमेंट क्या आ गए, वन वन वन। और इसको जब हम इक्वेशन का फॉर्म देंगे तो हमारे पास क्या इक्वेशन मिलेगा, x plus y plus z is equal to zero. क्योंकि ये भी x plus y plus z बनेगा, ये भी x plus y plus z बनेगा, मतलब हमारे पास सिर्फ एक ही इक्वेशन मिल रहा है, x is equal to one और y is equal to zero. तो यहाँ पे x की जगह वन और y की जगह जीरो रखेंगे तो आपको z क्या मिलेगा, माइनस वन। क्लियर है। तो आपका जो सेकेंड आइगन वेक्टर मिलेगा उसके एलिमेंट क्या हुए, वन जीरो माइनस वन। ये हमारे पास सेकेंड आइगन वेक्टर मिल गया। Lambda is equal to minus one के करस्पॉन्डिंग हमने एक आइगन वेक्टर निकाल लिया है। अब lambda is equal to minus one के करस्पॉन्डिंग ही हमको दूसरा आइगन वेक्टर भी निकालना है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे जो आइगन वेक्टर हैं वो क्या होने चाहिए, एक दूसरे के लिए ऑर्थोगोनल होने चाहिए। ठीक है, तो हमारे पास जो हमको थर्ड आइगन वेक्टर निकालना है तो यहाँ पे क्या है, since x three is orthogonal orthogonal to x one, तो यहाँ पे यदि x three is orthogonal to x one तो यहाँ हमारे पास क्या बन जाएगा, L plus M plus N is equal to zero. ठीक है, यहाँ हम इक्वल ना लगा के ऐसे कर देते हैं, x three is orthogonal to x one, तो ये क्या मिल जाएगा हमको, L plus M plus N is equal to zero. यहाँ से L plus M plus N is equal to zero और since x three is orthogonal to x two, ठीक है, तो हमारे पास यहाँ से क्या बन जाएगा, L minus N is equal to zero. ये हमारे पास दो इक्वेशन बने, क्योंकि एस एक्स थ्री एक बार एक्स वन के लिए ऑर्थोगोनल है और एक्स थ्री एक्स टू के लिए ऑर्थोगोनल है। अब जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, L plus M plus N is equal to L minus N, ये मिला। एल एल कैंसिल आउट हुआ तो ये हमको मिलेगा M plus two N is equal to zero, ये मिलेगा। This implies यहाँ क्या मिल जाएगा, M is equal to minus two N. Clear है। अब यहाँ से हमको मिलेगा m divided by minus two is equal to n upon one, ये हमको मिला यहाँ से। क्लियर है। अब यहाँ पे हम हमको L की वैल्यू अभी नहीं मिली, तो यहाँ पे यदि हम n की जगह वन रख दें तो यहाँ से हमको L कितना मिल जाएगा, L minus one is equal to zero. तो L की वैल्यू कितनी मिली, वन, तो यहाँ पे आ जाएगा L divided by one. Means हमारे पास जो थर्ड आइगन वेक्टर मिलेगा, तो यहाँ इसकी इन वैल्यू की हेल्प से हमारा जो थर्ड आइगन वेक्टर मिलेगा वो हमको क्या मिला, वन माइनस टू वन। क्योंकि हम यहाँ पे माइनस वन के लिए हम वहाँ पे भी एजम्पशन कर सकते थे, दो, दो वेरिएबल को फिर से हम जैसे यहाँ पे एक बार x को वन रखे थे y को जीरो, तो वहाँ हम क्या कर सकते थे, x को जीरो रख दो y को वन रख दो, तो आप ऐसे भी कर सकते थे। थर्ड आइगन वेक्टर कैसे निकाल सकते थे, एक बार x को वन जीरो मान लिया और y को वन मान लिए, तो यहाँ पे कितना बन जाएगा माइनस वन अगेन, बट ये आपस में ऑर्थोगोनल नहीं होंगे। क्लियर है। तो यहाँ आपको इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पे तीनों ही वेक्टर आपस में क्या होने चाहिए, ऑर्थोगोनल होने चाहिए। तो इसलिए रिपीटिंग रूट के लिए जब आप third eigen vector third eigen vector जैसे आपको थर्ड आइगन वेक्टर निकालना है तो थर्ड आइगन वेक्टर इस बार एक्स वन के ऑर्थोगोनल होगा और थर्ड आइगन वेक्टर एक बार सेकेंड आइगन वेक्टर के ऑर्थोगोनल होगा। तो इन दोनों इन ये जो एलिमेंट मिले हैं इनकी हेल्प से आपको दो इक्वेशन मिल जाएंगे और इनकी हेल्प से आप एल एम और एन की वैल्यू फाइंड करके आप थर्ड आइगन वेक्टर फॉर्म कर देंगे। और ये तीनों ही वेक्टर क्या हैं, आपस में ऑर्थोगोनल हैं। अब इन वेक्टर की हेल्प से हमने एक model matrix फॉर्म कर दिया। इस model matrix का हमको क्या करना है, normalized matrix बनाना है इसकी हेल्प से। तो normalized matrix आपका कैसा बन जाएगा, वन अपॉन वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर वन का स्क्वायर प्लस करना है अंडर रूट में, तो ये कितना बन जाएगा अंडर रूट थ्री, सेम बन जाएगा वन बाई रूट थ्री और ये बन जाएगा वन बाई रूट थ्री। यहाँ पे करेंगे तो वन का स्क्वायर जीरो का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर, तो ये बन जाएगा Under root two, one by root two, ये बनेगा जीरो, ये बनेगा minus one by root two. यहाँ करेंगे तो वन का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ये जब करेंगे तो आपका क्या बनेगा, वन प्लस टू टू ज़ा फोर प्लस वन, तो ये बन जाएगा अंडर रूट सिक्स। तो यहाँ पे आ जाएगा one by root six minus two by root six और ये बन जाएगा वन बाई रूट सिक्स। ये आपका नॉर्मलाइज matrix बन गया। अब इसका ट्रांसपोज करेंगे तो क्या बन जाएगा हमारा, one by root three, one by root three, one by root three, one by root two, zero minus one by root two, ये बन जाएगा one by root six minus two by root six और वन बाई रूट सिक्स। ये बन गया हमारा ट्रांसपोज। अब इन सब की हेल्प से हम क्या करेंगे, diagonal matrix निकालेंगे। तो diagonal matrix के लिए एन का ट्रांसपोज ए और एन, ये हमारा होता है। अब हमने एन का ट्रांसपोज मीन्स ये वाले matrix को यहाँ लिख दिया, ए हमारे पास जो matrix था वो हमने लिख दिया और एन जो हमारे पास ये वाला matrix है, इन तीनों को लिख दिया। अब ये वाले matrix को हम एज इट इज रखते हैं, one by root three, one by root three, one by root three, one by root two, zero minus one by root two, one by root six minus two by root six, one by root six. और जब यहाँ पे जब ए और एन को हमने मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कुछ ये matrix मिल जाएगा, two by root three, two by root three, two by root three, minus one by root two, zero, one by root two, minus one by root six, two by root six, minus one by root six. मैंने यहाँ डायरेक्ट लिखा क्योंकि आपको matrix मल्टीप्लिकेशन आता है। क्लियर है? इसमें भी आप मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए, क्योंकि ये diagonal matrix बनने जा रहा है तो आपके पास यहाँ मिलेगा two zero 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 minus one zero zero minus one, क्योंकि डायगोनल के जो एलिमेंट मिलेंगे वो हमारे जो eigen values निकाले थे उसके समान होने चाहिए। ठीक है, तो ये भी आपका है, इन दो matrix को आप मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो आपको यही रिजल्ट मिलेगा। तो आपका जो Canonical form क्या बनेगा, क्या मिल जाएगा आपका, lambda one x square plus lambda two y square plus lambda three z square. तो ये क्या बन जाएगा आपका, two x square minus y square minus z square. यही आपका क्या है, required canonical form of given quadratic form. Clear है? तो ये प्रॉब्लम आपको समझ में आया होगा। तो इस तरह आप किसी भी Quadratic form को Canonical form में आप रिड्यूस कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।